नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Kya Hai Yaara में और आपका प्रातः न्यूज़ में स्वागत है। मैं एक और बहुत बड़ी न्यूज़ लेके आया हूँ भारत और nepal बॉर्डर पे, जिसके बारे में मैंने आपको बोला था कि झूलाघाट पुल के ऊपर वह न्यूज़ है, जिसमें बोला था कि आईडी प्रूफ के बिना आईडी प्रूफ आपको बनवाना होगा, आईडी को वेरिफिकेशन करवाना होगा। उसके ऊपर एक और बहुत बड़ी न्यूज़ निकल के आ रही है। तो आप हमारे यूट्यूब चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि मेरी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको प्राप्त हो जाए। तो न्यूज़ यह है कि पहले मैंने बोला था कि आपको एक आईडी या आधार, आधार कार्ड जैसी आईडी बनवानी होगी जिससे आपको दिखा के बॉर्डर्स को हम आसानी से पार कर सकते हैं। तो उस चीज़ को सरकार ने अब मना कर दिया है, क्योंकि ऐसी आईडी बनी थी दो तीन लोगों की और उन्हें में सीबीआई है जिसमें से वो लोग थे बॉर्डर्स पे जो उन्होंने पैसे लेके उनमें बॉर्डर्स को पार करवाने का कार्य किया। तो जिसमें उसमें पैसे लेने के कारण गड़बड़ी आने लगी है, जिससे लोगों को भी घाटा होने लगा है और वो भी रिश्वत लेने लगे हैं बॉर्डर्स के ऊपर हैं वो। इसलिए सरकार ने यह फैसला कर दिया है कि अब मंजूरी लेनी होगी भारत और nepal दोनों सरकारों से, और उसके बाद आप आसानी से बॉर्डर्स को पार कर सकते हैं, जिससे लोगों को भी फ़ायदा मिलेगा और सरकार को भी घाटा नहीं होगा और सरकार भी बदनाम नहीं होगी। जिससे सरकार को फ़ायदा मिलने के कारण ही सरकार ने यह कार्य करना शुरू कर दिया है और उन्हें बॉर्डर्स पे आईडीज़ को दिखा के पार करने की प्रक्रिया को बंद कर दिया है तथा अब नई प्रक्रिया को लागू कर दिया है। तो वह नई प्रक्रिया इस, इस प्रक्रिया से अच्छी है और लोगों का भी कहना है ये अच्छी है। और ये कमेंट सेक्शन में भी मेरे से लोग पूछ रहे थे कि सर बॉर्डर्स कब खुलेगा, तो आप बॉर्डर्स को अब आसानी से पार कर सकते हो और आपकी इस पर क्या राय है वो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। और ऐसे ही और वीडियो देखने के लिए आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लें। जय हिंद, जय nepal, बने रहिए हमारे यूट्यूब चैनल के साथ।